1.3 डार्विन के अवलोकन Observation of Darwin बीगल के सफर के दौरान डार्विन के कुछ महत्पुन अवलोकन इस प्रकार हैं जिनसे उन्हें जीवों के विकास का सिद्धान प्रतिपादित करने में मदद मिली सफर के दौरान डार्विन ने समुद्र के पानी के नमुनों का अध्यन किया तो उसमें उन्हें कई प्रकार के जीवों दिखे और वे चकित रहे गए यहां पर उन्हें खाने वह खाये जाने के अद्भुत खादे शंकला नजर आई ऐसा ही उन्हें दक्षिन अमेरिका के जंगलों वो पहाडों पर तरह तरह के जीवों के बीज भी दिखाई दिया उनके मन में आता रहा हर तरप संगर्ष है मरो या मारो जो बच सकता है वही बच रहा है शायद भोगोलिक जरूरत के अनुसार जो ढल गया वही जीव बच जाता है उश्न कटिबंधिये जंगलों के कई विवित प्रकार के प्राणियों और उनके आवास का अलोकन डार्विन में पहली बार किया था दक्षिन अमिरी की पहाडों के उपर उन्हें ऐसी चटाने मिली जिन में समुद्री जियों के जिवाश में मिले साथी उन्हें एक ऐसे भुकम का अनुभो हुआ जिससे समुद्र की सत्ह लगबग तीन मिटर तक उची हो गई थी इस प्रकार का अवलोकन यहां दर्शारा था कि समय के साथ महाद्वीप और महासागर में व्यापक रूप से बदलाव आ सकता है रेतिले समुद्री किनारों के स्थान पर उंचे चट्टानों से घीरे समुद्री किनारों के अवलोकन से डार्विन यहाँ अनुमान लगा पाए कि निरंतर चलने वाली प्रक्रियाओं से भी पृत्वी की सत्य पर परिवर्तन आ सकता है विशालकाय विलुप्त स्तंधारियो सरिस्रिपो इत्यादी के जिवाश्मों से उन्हें पता चला कि पुर्व के जीवों और वर्तमान के जीवों में विभिनताओं के सासाथ समानताएं भी हैं अर्थात पृत्वी की सते पर परिवर्तन के साथ साथ जीवों में भी परिवर्तन आया होगा क्या आप जानते हैं? 1938 में अफरी की तटके किनारे जब मच्छुवारों ने एक मच्छली जैसा जीव पकड़ा तब तहलका मच गया तब तक यह माननेता थी कि डाइनासोर की साथ ही यह विलुप्त हो गया है इसे सिलकेंथ नाम दिया गया इसमें कुछ विशेष्टाय उभेचरों की थी और कुछ मच्छलीों की उस समय यह माना गया कि इसका विकास रुक गया है अतह इसे लंबे समय तक जीवित जिवाश्म कहा गया परन्तु अब हम जान गये हैं कि इनमें विकास की प्रक्रिया अभी भी हो रही है इसलिए इन्हें जीवित जिवाश्म कहना ठीक नहीं होगा